Hello everyone, welcome to Zenith Guru. तो आज का हमारा टॉपिक है continents. देखो, इससे पहले हमने पढ़ा था लिथोस्फीयर के बारे में, फिर हमने देखा कि लिथोस्फीयर जो है दो मेजर रीजन में डिवाइड है, यानी जो उसका डिवीजन है वो दो में है। जैसे कि फर्स्ट जो है वो continent है जो लैंड मास एरिया है, ठीक है। थर्ड जो सेकंड वन है वो हमारा क्या है, वो हमारा ओशन बेसिन है जो कि ओशन से घिरा हुआ है, यानी वाटर से, वाटर बॉडीज से बना हुआ है, तो वो हमारा ओशन हो गया, ओशन बेसिन हो गया। अब हम पढ़ रहे हैं किसके बारे में, continents के बारे में। तो जैसे कि हमारे वर्ल्ड में मतलब कितने continents हमारे यहाँ पे सेवन मेजर continents है, ठीक है। कितने सेवन मेजर continent है जो कि separated by the water bodies से सेपरेटेड है, ठीक है। जो हमारा फर्स्ट, जैसे कि हम देखते हैं हमारे कितने सेवन continent थे, जैसे कि Asia, Europe, North America, South America, Antarctica, Australia, ठीक है, अफ्रीका, ये सारे हमारे क्या है, ये हमारे continents हैं। तो हम वन बाय वन हम ये सारे continents को कवर अप करेंगे कि ये continent कैसे हैं, बड़े हैं, छोटे हैं, किधर रहते हैं, कौन से किधर सिचुएटेड है, ये सब चीज़ें हम देखेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट वन हमारा continent क्या है, हमारा फर्स्ट continent क्या है, एशिया। एशिया में ही हम लोग रहते हैं, ठीक है। Asia is the largest continent. Asia जो है वो लार्जेस्ट continent है। ये about three sorry one third of the total area जो है वो कवर अप करता है लैंड का, ठीक है। It covers about one third of the total land area of the earth. The continent lies in the eastern hemisphere. जो continent है वो कहाँ है, ईस्टर्न हेमिस्फीयर में। अब ईस्टर्न हेमिस्फीयर क्या है, देखो हमने जैसे कि पढ़ा था कि ग्लोब के बारे में हमने पढ़ा था कि आ, यही लेते हैं, यही वाला हमने एक देखा था कि यहाँ पे हमारा एक ग्लोब था, ठीक है। अब जो उसका इस साइड वाला है, लॉन्गिट्यूड हमारा इधर है, प्राइम मेरिडियन इसके इधर वाला साइड का जो एरिया है वो सारा हमारा क्या होता है, ईस्टर्न हेमिस्फीयर होता है, ठीक है। तो अब हमें पता चल गया होगा कि ये कहाँ पे है। तो जो ये एशिया जो है वो कहाँ पे सिचुएटेड है, वो है ईस्टर्न हेमिस्फीयर में। तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो पास करते हैं थ्रू this continent, यानी जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो एशिया से पास होके जाता है। Asia is separated from the Europe by Ural mountains on the west. अब जो एशिया जो है वो सेपरेटेड किससे, यूरोप से, यानी अगर एशिया इधर है ना तो यूरोप इधर है, तो वो दोनों सेपरेट किया। यहाँ पे एक क्या है, एक माउंटेन है, कहाँ पे है वो, वेस्ट की साइड में है, ठीक है। माउंटेन है Ural mountain. The combined land mass of the Europe and Asia is called Eurasia. अगर हम देखेंगे जो यूरोप और एशिया को दोनों मिला के हम क्या बोलते हैं, यूरेशिया वर्ड का यूज़ करते हैं, यानी यूरोप का यूरो एंड एशिया का सिया, यानी एशिया सिया यूरोशिया। तो हम क्या यूज़ करते हैं जब यूरोप और एशिया के दोनों का कंबाइंड लैंड मास की बात करते हैं तो उससे हम क्या बोलते हैं, यूरेशिया बोलते हैं। अब इसको हम थोड़ा सा मैप के थ्रू देख लेते हैं। देखो यहाँ पे हमारा क्या, हमने क्या देखा था, ईस्टर्न हेमिस्फीयर में था, राइट। देखो ये जो जीरो डिग्री दिख रहा है ना, ये जीरो डिग्री, ये हमारा क्या है, प्राइम मेरिडियन है, ठीक है। तो प्राइम मेरिडियन के जो इस साइड में जो आता है वो हमारा क्या होता है, ये हमारा होता है वेस्टर्न हेमिस्फीयर, एंड जो हमारे ईस्ट साइड में आता है वो हमारा क्या होता है, ईस्टर्न हेमिस्फीयर। यानी जब मैप में आपको जीरो डिग्री बीच में दिखेगा तो वो हमारा प्राइम मेरिडियन आता है, और इस साइड में हमारा ईस्टर्न हेमिस्फीयर। और जो एशिया है वो कहाँ पे लोकेटेड है, वो लोकेटेड है ईस्टर्न हेमिस्फीयर में, ठीक है। ये देखो यहाँ पे। और जो यूरोप, यानी ये जो यूरोप है, ये एशिया, ये यूरोप है। अब जैसे मैंने बताया था जो एशिया यूरोप है वो जो है सेपरेट किसके वजह से, एक माउंटेन है बीच में जिसे क्या बोलते हैं, यूरल माउंटेन। ये जो यहाँ पे है इस साइड में, वेस्ट साइड में, तो ये जो यूरल माउंटेन, इससे क्या हो रहा है, यानी एशिया का वेस्ट, हमने क्या बोला, एशिया का वेस्ट, एशिया के ईस्ट में नहीं है, एशिया के वेस्ट में है। तो ये जो वेस्ट में जो ये दोनों को सेपरेट कर रहा है, ये क्या होता है, हमारा यूरल माउंटेन होता है, ठीक है। ये एशिया है, ये हमारा यूरोप है। तो यही था हमारा जो कि हमने अभी पढ़ा था। अब हम फिर फिर से चलते हैं यूरोप के साइड में। Europe is much smaller than Asia. जो यूरोप है वो एशिया से बहुत छोटा है, ठीक है। The continent lies the western west of the Asia. जो continent है वो जो the continent lies the west of the Asia, जो कि एशिया के वेस्ट में है। कहाँ पे, अगर एशिया इधर है ना तो एशिया के वेस्ट में है, वो ईस्ट में नहीं है। तो यूरोप कहाँ पे लाई करता है, west of the Asia. The Arctic Circle passes through it, it is bound by water bodies three side. अब देखो कैसे, ये यहाँ पे क्या हमारा यूरोप है, यानी एशिया के कहाँ पे सिचुएटेड है, वेस्ट में सिचुएटेड है। देखो ये हमारा क्या है, इधर हमारा वेस्ट, ये हमारा नॉर्थ, ये हमारा ईस्ट, ये हमारा साउथ, ठीक है। और जो ये हमारा एशिया है, ये यूरोप से किस आ, किस साइड में, वेस्ट की साइड में, मैंने वेस्ट ऑफ the Asia है लोकेटेड कहाँ पे, ये हमारा ईस्टर्न हेमिस्फीयर में ही लोकेटेड है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे यूरोप है, यहीं से क्या जाता है, आर्टिक सर्कल भी जाता है। अब आर्टिक सर्कल पूछो कहाँ पे, ये देखो ये हमारा क्या है, जो बीच से लाइन जा रही है ये हमारी इक्वेटर है, ये हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, यानी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर हमारा जो इंडिया से होके जाता है, यानी इधर से ये हमारा इंडिया तो इधर ही है ना, देखो इधर ही है हमारा इंडिया। अब ये एशिया से, अब देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपको आर्टिक सर्कल भी दिखेगा, यानी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इधर है तो यहाँ पे होगा आर्टिक सर्कल, ठीक है। और जो ये है ये हमारे तीन ओशन से कवर अप करता है, एक यहाँ से, यहाँ से और यहाँ से, ठीक है। अब चलते हैं हम नेक्स्ट, हमारा क्या है, अफ्रीका। ये अफ्रीका जो है ये सेकंड लार्जेस्ट continent है, ठीक है। यानी एशिया के बाद हमारा जो सबसे बड़ा continents है वो हमारा क्या होता है, अफ्रीका है, जहाँ पे आपको सहारा डेजर्ट भी दिखेगा जो कि सबसे हॉटेस्ट डेजर्ट है।
Africa is the second largest continent after Asia. The equator or zero zero degree run, uh, runs almost through the middle of the continent. यानी जो इक्वेटर की बात करते हैं, इक्वेटर इनके मिडल ऑफ the Africa से जाके निकलता है। And a large part of Africa lies in the northern hemisphere, और जो लार्जर पार्ट है वो कहाँ रहता है, नॉर्थ। अब देखो फिर से कंफ्यूजन कि हमने पढ़ा कि ईस्टर्न वेस्टर्न, अब नॉर्थन कैसे होगा कि देखो जैसे कि हमने देखा था कि यहाँ पे हमारा क्या है, प्राइम मेरिडियन है, इसके साइड वाला जो होता है वो हमारा क्या होता है, western hemisphere sorry eastern hemisphere होता है, एंड जो वेस्ट साइड का वो हमारा वेस्टर्न हेमिस्फीयर होता है। अब वहीं बात करते हैं हम किसकी, हम बात करते हैं लैटिट्यूड की, तो ये हमारा इक्वेटर होता है। इक्वेटर के ऊपर वाला जो भी एरिया होता है नॉर्थ साइड में उसे हम बोलते हैं नॉर्थन हेमिस्फीयर, एंड जो हमारे नॉर्थ के साउथ में होता है उसे हम बोलते हैं साउथर्न हेमिस्फीयर। तो ये हमारे जैसे कि अब हमने देखा कि जो अफ्रीका है वो कहाँ पे है, इसके बीच से ही इक्वेटर जाता है और ये नॉर्थन हेमिस्फीयर में लाई करता है, यानी ज़्यादातर ये कहाँ होता है, नॉर्थन हेमिस्फीयर में होता है ये। It is the only continent through which the Tropic of Cancer, the equator and the Tropic of Capricorn pass. यानी एक ये सिंगल continents है जिसके बीच में से इक्वेटर भी जाता है, कैप्रिकॉर्न भी जाता है और प्लस ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भी जाता है। ठीक है, यानी यहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी भी होती है। And the Sahara desert, the world largest hot desert, जो वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट हॉट डेजर्ट है जिसे हम बोलते हैं सहारा डेजर्ट, वो भी कहाँ लाई करता है, वो भी करता है अफ्रीका के अंदर ही। And the continent is bound all side by the oceans and seas, और जिसके आसपास जितना भी एरिया है वो सारा वाटर बॉडी से कवर अप है, यानी ओशंस और सीज इसके साइड में है। अब इसको भी हम देख लेते हैं, जैसे कि ये अफ्रीका हमारा, ठीक है, ये हमारा एशिया था, ये हमारे सेकेंड लार्जेस्ट continents है जो कि हमारा क्या है, अफ्रीका है। अब अफ्रीका के देखो बीच में से ये जो हमारा है ये हमारा इक्वेटर है, इसी के नीचे वाला जो हम देखते हैं वो हमारा क्या है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है, जो कि ठीक है बाईस डिग्री ऐसे समथिंग हाफ में आता है ये। एंड जो हमारा ऊपर वाला है ये हमारा क्या है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, यानी ये तीनों ही जो लैटिट्यूड है ये तीनों किस में लाई कर रहे हैं, ये तीनों ही अफ्रीका में आ रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे हमारा जो है वो हमारा क्या है, सहारा डेजर्ट भी है। अब देखो इक्वेटर का हाफ यानी हाफ ऑफ the जो कि continents है वो कहाँ पे लाई कर रहा है, नॉर्थन हेमिस्फीयर में लाई कर रहा है। अब हम बढ़ते हैं नॉर्थ अमेरिका के बारे में कि नॉर्थ अमेरिका क्या है। देखो नॉर्थ, देखिए हमने फर्स्ट देखा एशिया जो हमारा फर्स्ट लार्जेस्ट continents है, सेकंड वन हमारा क्या है अफ्रीका जो कि हमारा सेकंड लार्जेस्ट continents है, एंड हमारा थर्ड जो नॉर्थ अमेरिका है वो हमारा थर्ड लार्जेस्ट continents है वर्ल्ड का। It is linked to the South America by very narrow strip of the land, यानी जो ये नॉर्थ अमेरिका और जो साउथ अमेरिका वो दोनों कनेक्टेड है सिर्फ एक छोटी सी लैंड मास है जो कि किसका, इसका नेम क्या है, इस्थमस पनामा, ठीक है। The continent lies completely in the northern and western hemisphere. ये दो, ये जो है ये नॉर्थन और वेस्टर्न, यानी वेस्टर्न इस साइड में और नॉर्थन यानी ऊपर साइड में, तो ये नॉर्थ वेस्टर्न साइड में हेमिस्फीयर में लाई करता है। एंड साउथ अमेरिका की बात करें, lies mostly in the southern hemisphere. देखो नॉर्थ अमेरिका से हम समझ रहे हैं कि नॉर्थ अमेरिका यानी नॉर्थ साइड में, साउथ यानी साउथ साइड में, यानी साउथ हेमिस्फीयर में। The Andes world longest mountain range, जो एंड्स है वो सबसे वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज है।
Run through its length from the north to south. South America has the world largest river Amazon. जो वर्ल्ड की सबसे लार्जेस्ट जो रिवर है वो हमारी कौन सी होती है? अमेजन। यहीं से हमारा जीके का क्वेश्चन बन जाता है एक। तो हम देखते हैं नॉर्थ एंड साउथ अमेरिका की। तो ये जो है हमारा नॉर्थ अमेरिका है जो कि कहाँ है लाई कर रही है, देखो इक्वेटर इधर है हमारा, तो इक्वेटर के ऊपर वाला एरिया जो होता है वो हमारा क्या होता है? नॉर्थन हेमिस्फीयर। यानी ये जो नॉर्थ अमेरिका नॉर्थ के साइड में और किधर साइड में, देखो ये हमारा प्राइम मेरिडियन है, यानी प्राइम मेरिडियन इस साइड में सारा वेस्टर्न हेमिस्फीयर होता है। यानी नॉर्थ अमेरिका कहाँ पे लाई करता है? वेस्टर्न हेमिस्फीयर, प्लस ये कहाँ लाई कर रहा है? नॉर्थन हेमिस्फीयर में। अब बात करते हैं साउथ अमेरिका की। देखो इक्वेटर यहाँ पे ये है, जो मैक्सिमम जो इसका हिस्सा है वो कहाँ पे लाई कर रहा है? साउथर्न हेमिस्फीयर में लाई कर रहा है। थोड़ा सा ही हमारा नॉर्थन अमेरिका के पास है, ठीक है। और ये भी कहाँ लाई कर रहा है? ये कर रहा है हमारा वेस्टर्न हेमिस्फीयर के अंदर। और इन दोनों कनेक्ट जो करती है, जो छोटी सी लैंड मास है वो क्या होती है? हमारी इस्थमस होती है। अब हमारा जो सबसे स्मॉलेस्ट जो हमारा continent है वो हमारा क्या है? ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया के बारे में आपने सुना होगा। Australia the smallest continent that lies entirely in the southern hemisphere, जो कि कहाँ है? साउथर्न हेमिस्फीयर में, surrounded on all side by the ocean. इसके आसपास भी सारा ओशन है। यानी हमने क्या पढ़ा था कि जो continent है उसके आसपास जो भी continent है सारे वाटर बॉडी से कवर अप होंगे, ठीक है। तो जो ऑस्ट्रेलिया है वो हमारा सबसे स्मॉलेस्ट continent है और ये साउथर्न हेमिस्फीयर में लाई करता है, इसे हम आइलैंड continent भी बोलते हैं, ठीक है। अब जो हमारा, इसको भी हम देखेंगे बाद में, पहले हम अंटार्कटिका भी पढ़ लेते हैं। जो अंटार्कटिका, यहाँ पे लाइवलीहुड बहुत कम है, यहाँ पे लोग बहुत कम रहते हैं क्योंकि ये फ्रिजिड जोन में रहता है, ठीक है। बर्फ, पूरा बर्फीला इलाका होता है ये। Completely in the southern hemisphere, एकदम कंप्लीट यानी एकदम एंड में ये साउथर्न हेमिस्फीयर के। Is a huge continent, बहुत बड़ा continent है। And the south pole lies almost at the centre of its continent. जो साउथ पोल है वो इसके सेंटर ऑफ the continent में लाई करता है। As it is located in the southern polar region, it is permanently covered with the ice, यानी थिक आइस शीट से कवर अप होता है। There are no permanent human settlement, यहाँ पे कोई परमानेंट ह्यूमन सेटलमेंट नहीं है। Many countries have research stations in Antarctica. India also has research station there. They are named as Maitri and Bharti. अब जो यहाँ पे बहुत सारे कंट्रीज के रिसर्च स्टेशन है, जैसे इंडिया का भी एक रिसर्च स्टेशन है जिसका क्या नाम है? मैत्री एंड भारती, ठीक है। अब हम देख लेते हैं हमारा ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका। ये देखो, ये हमारा छोटू सा प्यारा सा ऑस्ट्रेलिया है ये हमारा, जो कि इसके बीच में से क्या जाता है? ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन। कहाँ से जा रहा है? ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन ऑस्ट्रेलिया के बीच में से जा रहा है। और ये कहाँ लाई कर रहा है? साउथर्न हेमिस्फीयर में एंड ईस्टर्न हेमिस्फीयर में ये लाई करता है। और जो हमारा है अंटार्कटिका, ये देखो एकदम नीचे की साइड में, एकदम साउथर्न यानी साउथर्न हेमिस्फीयर, एकदम लास्ट कंप्लीटली साउथर्न हेमिस्फीयर में ये। और इसके जो बीच में से जा रहा हमारा लैटिट्यूड, ये हाँ लैटिट्यूड जा रहा, प्राइम मेरिडियन जा रहा हमारा, सॉरी लैटिट्यूड नहीं है, लॉन्गिट्यूड है हमारा प्राइम मेरिडियन जो इसके बीच में से जा रहा है, एकदम completely centre of the south pole में है, ठीक है। तो ये अंटार्कटिका यहाँ पे पूरा देखो, ये पूरा व्हाइट कलर का, यानी आइस, जो आइस शीट से पूरा कवर अप होता है, यानी बहुत बर्फीला होता है, यहाँ पे रहना बहुत मुश्किल है, रहते ही नहीं है वैसे तो यहाँ पे लोग, ठीक है। तो इसके अंदर हमारी रिसर्च स्टेशन भी है, जैसे कि इंडिया का भी एक है मैत्री एंड भारती। तो यही था हमारा आज का टॉपिक continent, जो कि हमने कवर अप कर लिया है। I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.